इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे complete asymptotic notation in DSA. क्या होता है asymptotic notation और कितने टाइप के होते हैं, कंप्लीट हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। और हम जानेंगे कि किस तरीके से जो asymptotic notation होते हैं वो टाइम केस के साथ में किस तरीके से लिंक है, क्या रिलेशन है और कौन-कौन से asymptotic notation वर्स्ट केस है, एवरेज केस है एंड बेस्ट केस है। सो, इस वीडियो को कंप्लीट देखना, लास्ट तक देखना। तो before starting this video let me introduce myself. My name is Ram Nitesh and I am senior software engineer at Siemens and I am very glad you are watching this video on 4tspotters। और अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं, इस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को दबा दें। सो, बढ़ते हैं आज के टॉपिक पे। सो asymptotic notation एक मैथमेटिकल नोटेशन होता है जो आपके रनिंग टाइम, जो आपकी algorithm होती है उसके रनिंग टाइम पे डिपेंड करती है कि उस पे हम क्या इनपुट देंगे जिससे कि वो टाइम कम ले रहा है या ज़्यादा ले रहा है, उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे कि यस ये algorithm इस इनपुट पे आपका ये नोटेशन है। सॉर्टिंग अगर हम जब करते हैं, जैसे कि हम एक सॉर्टिंग बहुत टाइप की होती है, ठीक है, लेकिन अगर हम बबल सॉर्ट का अगर टाइम लें, सॉरी अगर हम बबल सॉर्ट का एग्जांपल लें तो एक एरे है जिसके अंदर ऑलरेडी सॉर्टेड है, ठीक है, तो सिंपली उसके अंदर कंपैरिजन जो होंगे वो बहुत कम होंगे और टाइम जो होगा कम से कम लगेगा, ठीक है, तो वो आपका क्या हो गया, बेस्ट केस हो गया। अगर उसी के अंदर रिवर्स कंडीशन है उसके अंदर, उस एरे के अंदर, तो उसको अगर आपको सॉर्ट करना है तो सारे एलिमेंट्स को आपको क्या करना पड़ेगा, कंपेयर करना पड़ेगा और स्वैप करना पड़ेगा, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा टाइम वो लेगा, तो वो आपका क्या हो जाएगा, वर्स्ट केस हो जाएगा, ठीक है। और थर्ड जो आपका होता है एवरेज, ठीक है, तो कुछ एक एलिमेंट्स जो है आपके सॉर्टेड नहीं है और कुछ एक सॉर्टेड है, तो वो आपका क्या हो जाएगा, एवरेज केस हो जाएगा, ठीक है। सो उसी के बेसिस पे नोटेशन को डिसाइड किया गया है। सो नोटेशन कितने टाइप के होते हैं, there are three types of notation. So कौन कौन से है, पहला है आपका बिग ओ और सेकंड है आपका ओमेगा एंड थर्ड है आपका थीटा। अभी यहाँ पे जो big o notation जो आपका होता है, ये जो आपका रिप्रेजेंट करता है upper bound of the running time of an algorithm, ठीक है, and this is the worst case, ठीक है। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना कि upper bound and worst case case, ठीक है। So upper bound means running time of an algorithm, यानी कि जो algorithm सबसे ज़्यादा टाइम ले, टाइमिंग का जो अपर टाइम होगा, अपर बाउंड जो होगा टाइम का, वो आपका बिग ओ नोटेशन होगा, ठीक है। सो जो अगर algorithm आपका सबसे ज़्यादा टाइम ले रहा है तो वो तो सबसे बेकार algorithm हुई, ठीक है। उस टाइम के लिए तो वो algorithm क्या हुई, बेकार हुई, तो वो क्या हो गया, वर्स्ट केस आपका हो गया, ठीक है। सेकंड जो आपके नोटेशन होता है वो होता है omega notation. So omega notation आपका होता है बेस्ट केस के, बेस्ट केस को हम बोलते हैं ओमेगा नोटेशन, ठीक है। और ये क्या होता है, lower bound of the running time of an algorithm, ठीक है, जिसमें कम से कम टाइम लगता है रनिंग टाइम का लोअर बाउंड को हम क्या बोलेंगे, ओमेगा नोटेशन, ठीक है। और जो एवरेज टाइम होगा, रनिंग टाइम का एवरेज जो होगा उसको हम क्या बोलेंगे, थीटा नोटेशन। ओके, सो ये तीन नोटेशन आपके होते हैं। ओके, सो इनको कैसे याद रखना होता है, ठीक है। सो सिंपली आप ऊपर ही ऊपर आप रखो ओमेगा, ठीक है, और ओमेगा को हम किस तरीके से डिनोट करते हैं, इस तरीके से। तो यहाँ पे इसको आप एज ए इस तरीके से ले लो, ठीक है, यानी कि ये इसका मुंह किस साइड है, ऊपर की ओर है, तो ये आपका क्या हो गया, बेस्ट केस के लिए ओमेगा हो गया, ठीक है। और जो वर्स्ट केस के लिए क्या होगा, वो होगा आपका बिग ओ, बिग ओ यानी कि ये लुक किसकी तरह लुक लाइक है, जीरो, ठीक है ना। तो ये आपका क्या हो गया, वर्स्ट केस हो गया, ठीक है। और मिड के लिए थीटा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप क्या करो, एक लाइन ड्रॉ कर दो, तो ये आपका क्या हो गया, theta. So theta notation for average case के लिए, ठीक है। तो omega, theta and big O notation, तो ये आपके तीन नोटेशन होता है। ओके, सो अब हम एक एग्जांपल लेके देख लेते हैं, प्रोग्राम बना लेते हैं और उस प्रोग्राम का हम निकालेंगे तीनों नोटेशन। सो यहाँ पे आपका एक algorithm है, एक प्रोग्राम है जो सम निकालता है इवन वैल्यू। आप एन वैल्यूज में से अगर इवन वैल्यू का अगर सम निकालना है तो उसका एक प्रोग्राम यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका अगर हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर निकालें तो क्या होगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किस पे डिपेंड करता है, कैसे निकालते हैं हम, स्टेप्स पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्टेप यहाँ पे है, ठीक है, और ये कितना स्टेप लेगा आपका, एन प्लस वन, ठीक है। और जितनी बार ये लूप चलेगा उतनी बार ये, ये स्टेटमेंट भी चलेगा और ये स्टेटमेंट आपका लास्ट टाइम चलेगा, ठीक है। तो ये एक बार, तो टोटल यहाँ पे कितना हो गया आपका?
कितने स्टेप्स हो गए, one plus one and plus one, three and N plus N, यानी कि one plus one, sorry N plus one plus one, तो ये आपका हो गया टू एन प्लस वन, ठीक है। सो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो हो गई two N plus, sorry two N plus three. So इसका हम निकालते हैं कि वर्स्ट केस क्या है, एवरेज केस क्या है एंड बेस्ट केस क्या है, यानी कि best case omega, worst case big O notation and average case theta notation, ठीक है। तीनों हम निकाल के देखेंगे और ग्राफ बना के भी हम देखेंगे कि कौन-कौन से कंडीशन पे, कौन-कौन से इनपुट पे आपके ये तीनों नोटेशन निकलते हैं। तो हम बनाते हैं तीनों नोटेशन का ग्राफ और algorithm हमने ले लिया है जो हमने देखा है अभी। तो उसका अगर हम algorithm पे अगर नोटेशन निकालते हैं तो यहाँ पे two N plus three equal to C dot G N, जो कि रिप्रेजेंट करता है आपका नोटेशन। सी यहाँ पे जो है वो है आपका कांस्टेंट और ये आपकी algorithm की कॉम्प्लेक्सिटी है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम बनाएँगे ग्राफ जहाँ पे c इक्वल टू क्या होगा, वन होगा। सो, जब c इक्वल टू वन होगा तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा देख लेते हैं। तो इस ग्राफ के अंदर जो x axis है वो आपका डिनोट करेगा n को, जो कि आपका gn होता है, ठीक है। एंड ये आपका डिनोट करेगा fn, y axis पे fn, और ये आपका होगा fn, fn equal to two n plus three, ठीक है, ओके। सो अभी अगर हमारा c इक्वल टू वन है तो यहाँ पे आपका इसका अगर हम ग्राफ बनाएँ तो ये आपका होगा n की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ेगी y की वैल्यू भी सेम ही होगी, सो x इक्वल टू y, तो ये आपका हो गया इस तरीके से, ठीक है, जब c इक्वल टू वन होता। एंड यहाँ पे इसका जो ग्राफ होगा वो कैसा होगा, यानी कि जीरो पे इसकी वैल्यू होगी थ्री, ठीक है, ये आपका होगा three and then into two हो जाएगा, अगर वन होगा तो फाइव, देन सिक्स नाइन, तो सो इस तरीके से आपका क्या होगा, हमेशा इसकी जो C dot G N N of G N से हमेशा ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से इसका ग्राफ बना लेता हूँ, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन है थोड़ा सा, ठीक है, तो ये आपका स्ट्रेट लाइन है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ c इक्वल टू वन हो तब आपका F N is greater than greater than equal to C G N, ठीक है। और यहाँ पे हम देख लेते हैं अब c इक्वल टू टू के लिए, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेम वही एक्सिस, अभी यहाँ पे आपका ये जो c डॉट जी एन है इसकी वैल्यू आपकी क्या होगी, जब वन होगा तब ये टू हो जाएगा, ठीक है, और जब n की वैल्यू, तो ये आपका ग्राफ थोड़ा सा ऊपर जाएगा, ठीक है, ये आपका 45 डिग्री पे यहाँ पे होगा, बट यहाँ पे थोड़ा 45 डिग्री से ऊपर जाएगा क्योंकि y की वैल्यू आपकी डबल होती जाएगी जब जैसे जैसे n की वैल्यू आपकी बढ़ती जाएगी, ठीक है। सो ये आपका हो गया सी जी एन, ओके। और टू एन प्लस थ्री की वैल्यू आपकी कैसे बढ़ती जाएगी, जब टू एन, जब यहाँ पे एन की वैल्यू वन होगी तब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव, थ्री से ये स्टार्ट होगा, ठीक है, तब इसकी वैल्यू फाइव होगी, और यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी होगी, वन होगा, तभी इसकी वैल्यू वन होगी, ठीक है। एंड देन अच्छा इस ये दोनों कभी इक्वल होते हैं, सॉरी यहाँ पे इक्वल टू तो वैसे ये कभी होगा नहीं सी इक्वल टू वन के लिए, ठीक है, okay. So two N plus three, two के लिए कभी ये इक्वल होगा, कभी भी इक्वल नहीं होगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे निकालें two N plus three equal to constant अपना क्या है, टू है, कभी भी आपका इक्वल नहीं होगा, तो हमेशा ही क्या होगा, ग्रेटर देन होगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं F N is always greater than C G N, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं सी इक्वल टू थ्री के लिए। तो यहाँ पे अगर हम ग्राफ बनाते हैं तो ये आपका ग्राफ इस तरीके से बनेगा, c equal to three and ये आपका एन, और ये आपका two N plus three equal to three N, ठीक है, ओके। सो ये आपका इस तरीके से थोड़ा और यहाँ पे आपका एंगल बढ़ जाएगा और ये आपका थ्री से स्टार्ट होगा। अच्छा ये अब कहीं पे मिलेगा, ये दोनों लाइंस दोनों कहीं मिलेगी, सो देख लेते हैं इक्वेशन से। ओके, सो टू एन से थ्री एन गया, so N equal to three पे आपका ये वैल्यू मिलेगी, ठीक है, यानी कि नाइन पे। तो थ्री पे यहाँ पे स्टार्ट हुआ ये, जब एन की वैल्यू वन ना होगी, टू ना होगी, थ्री होगी, तब ये कहीं यहाँ पे जाके आपका मिलेगा। ओके, सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि F N means greater than भी है एंड लेस देन भी है, बट कंडीशन क्या होगी, अगर n is less than equal to three और n is greater than three, यहाँ पे आपका क्या होगा, ये, ये आप, ये जो लाइन है वो होगी आपकी एफ एन। एन अगर एन की वैल्यू थ्री से ज़्यादा है तब एफ एन क्या होगा, लेस देन होगा, एंड अगर एन की वैल्यू थ्री से कम है तब आपका जो एफ एन जो है ये वाली लाइन आपका ग्रेटर देन होगा, ठीक है। और फिर चाहे कांस्टेंट, आप कांस्टेंट चाहे फोर हो फाइव हो कुछ भी हो, ये आपका हमेशा दोनों को फॉलो करेगा, राइट, ठीक है। एक टाइम पे आपका ये लोअर यहाँ पे आपका बढ़ेगा, बट आफ्टर कुछ एक वैल्यू पे आपका क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा, ठीक है ना। सो जैसे कि two n plus three equal to four n, so ये आपका हो गया two n equal to three, so n equal to three by two पे आपका मिलेगा और वहाँ पे आपका जाके ये क्या हो जाएगा, आपका छोटा हो जाएगा और ये आपका उससे पहले आपका क्या रहेगा, ये बड़ा रहेगा, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हमें क्या करना है, big o notation निकालना, ठीक है। ओके, सो हम ग्राफ बनाते हैं। सो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये आपका क्या हो गया है, यहाँ पे आपका क्या ले रहा है, ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे आपका टाइम ले रहा है, ठीक है। तो ये ऑलवेज ग्रेटर देन है, ठीक है। सो ऑलवेज अगर ग्रेटर देन है तो ये आपका क्या होगा, ये आपका होगा ओमेगा नोटेशन। एंड टू के लिए भी आपका क्या होगा, ओमेगा नोटेशन। टी के लिए आपका क्या होगा, big o notation. एंड इसी के अंदर आपका तो अगर t is less than three वहाँ पे आपका ये क्या होगा, omega notation. And t equal to three पे and n is, n is greater than three, so इस कंडीशन के लिए आपका क्या होगा, big O notation. And three equal to three and n is less than three. And कुछ कांस्टेंट के लिए आप यहाँ पे इसको क्या कर सकते हो, एवरेज नोटेशन भी निकाल सकते हो कि किसके बीच में ये कभी भी उसके अपर बाउंड को टच नहीं करेगा और ना ही आपके लोअर बाउंड को टच नहीं करेगा। तो वहाँ पे आप क्या निकाल सकते हो, थीटा नोटेशन भी निकाल सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से क्वेश्चन को, इक्वेशन को सॉल्व करके, ठीक है। तो इस तरीके से हम हमारा जो ग्राफ भी हमने देख लिया, omega notation, theta notation and big O notation का, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कॉमन asymptotic notation, ठीक है। सो कितने टाइप के आपके, अ, asymptotic notation हो सकता है, ठीक है, और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितने टाइप के हो सकता है। पिछले वीडियो के अंदर हमने देख रखा है, लेकिन फिर भी हम सारे एक बार कंप्लीटली हम देख लेते हैं, ठीक है। सो ये आपका होता है कांस्टेंट, ठीक है, ये आपका लॉग एन जो होता है लॉगरिथम टाइप का, और ये होता है आपका लीनियर टाइप का, ठीक है। जो अभी हमने देखा था इवन नंबर को सम करने का, तो वो था आपका लीनियर टाइप का, ठीक है। ये आपका हो गया एन लॉग एन, ठीक है, क्वाड्रेटिक, ठीक है, क्यूबिक, पॉलिनोमियल, एक्सपोनेंशियल, ठीक है। सो पॉलिनोमियल में क्या होता है, आपका जो पावर है वो कांस्टेंट रहती है, बट जो बेस है वो चेंज होता रहता है, ठीक, उसको आप हम बोलेंगे पॉलिनोमियल, ठीक है। और एक्सपोनेंशियल के अंदर क्या होता है, बेस आपका कांस्टेंट रहता है, लेकिन जो आपका पावर है वो आपका चेंज होता रहता है, ठीक है, ओके। एंड ये किस तरीके से निकलते हैं, जहाँ पे फॉर ईच लूप के अंदर फॉर ईच लूप हो, ठीक है, तो यहाँ पे ये क्यूबिक निकलता है, अगर टू हो तो आपका क्वाड्रेटिक निकल जाता है, ठीक है। एंड लॉग आपका तब आता है जब आपके पास में एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो और उसके अंदर आपको फिफ्टी फिफ्टी अगर आपको चेक करना हो, ठीक है, कि पहले आप ये चेक करोगे देन आप ये चेक करोगे, ठीक है ना। तो होता क्या है, तो उस टाइम पे आपको क्या होता है, लॉग एन हो जाता है, ठीक है ना। अगर आप टू में डिवाइड करते हो तो यहाँ पे आपका क्या हो जाता है, लॉग एन में आपका उसका कॉम्प्लेक्सिटी निकल के आती है, ठीक है। लीनियर हमने समझ लिया, लॉगरिथम हमने समझ लिया और कांस्टेंट भी हमने समझ लिया, ठीक है। सो ये आपका हो गया total complete asymptotic notation in DSA. So I hope आपको कंप्लीट समझ में आया होगा। अगर समझ में आया, अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें एंड शेयर करें, और चैनल में फर्स्ट टाइम आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.